हेलो बच्चों, आप सबको मेरा नमस्कार, जय हिंद। आज की इस वीडियो में हम करेंगे कक्षा आठ, विज्ञान विषय रहेगा और पाठ चार है। तो इसके हमारे पास ये पाठ का नाम है धातु और अधातु, ठीक है। तो इस पाठ के जो अभ्यास के प्रश्न थे वो रह गए थे, तो वो इस वीडियो में करेंगे अभ्यास के प्रश्न उत्तर। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले मैं इस लेसन की वीडियो बना चुका हूँ, जो हम पाठ्य पुस्तक में पूरा लेसन समझा है हमने। तो अभ्यास के प्रश्न है वह शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है इसमें क्वेश्चन नंबर वन, निम्नलिखित में से किसको पीटकर पतली चादरों में परिवर्तित किया जा सकता है? तो किसको हम पतली चादरों में परिवर्तित कर सकते हैं? तो इनमें से जो धातु होती है उसी को परिवर्तित कर सकते हैं। तो जिंक जो है वो धातु है, तो जिंक इसका आंसर आ जाएगा, उत्तर है इसका जिंक। फास्फोरस, सल्फर और ऑक्सीजन नहीं होगा क्योंकि वो अधातुएं होती हैं, ठीक है। धातुओं को ही हम पीट कर पतली चादरों में परिवर्तित कर सकते हैं। फिर उसके बाद क्वेश्चन नंबर दो है, निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? तो हमने बताना है कौन सा कथन सही है। तो इसमें सभी धातुएं तन्य होती हैं, ये भी सही है। सभी अधातुएं तन्य होती हैं, ये गलत है। और सामान्यतः धातुएं तन्य होती हैं, तो सामान्यतः धातुएं तन्य होती हैं, इसका मतलब है कि कुछ धातुएं तन्य नहीं हैं, तो ये भी गलत है क्योंकि सभी धातुएं तन्य होती हैं। कुछ अधातुएं तन्य होती हैं, तो ये भी गलत है, कुछ अधातुएं तन्य होती हैं। तो इसमें कहा था कि कौन सा कथन सही है, तो सही बताना है हमने, तो सही आ जाएगा आपके पास पहला क्या आएगा, सभी धातुएं तन्य होती हैं, यानी सभी धातुओं को हम खींचकर तारों में परिवर्तित कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन, इसमें हमने रिक्त स्थान भरने हैं, खाली स्थान भरने हैं, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो इसमें है आपके पास पहला क्वेश्चन, पहला खाली स्थान है फास्फोरस बहुत सक्रिय अधातु है, तो इसमें सक्रिय आएगा, तो ये आपका इसके पास नीचे आंसर है सक्रिय।
कै भाग में जो आएगा सक्रिय है, क्योंकि फास्फोरस अधातु होती है और वो सक्रिय होती है, इसलिए हम उसको पानी में डुबो के रखते हैं। फिर जो धातुएँ हैं ऊष्मा और विद्युत की सुचालक होती हैं, तो पहले खाली स्थान में विद्युत आएगा, ठीक है, क्या आएगा? विद्युत, और दूसरे खाली स्थान में इसमें सुचालक आएगा। तो ये जो खाली स्थान है इसमें विद्युत आएगा और इस खाली स्थान में सुचालक आएगा, ठीक है। तो धातुएँ जो होती हैं विद्युत और ऊष्मा की सुचालक होती हैं, इसका मतलब है इनमें से विद्युत और ऊष्मा गुजर सकती है। फिर है आयरन कॉपर की अपेक्षा अधिक अभिक्रियाशील होता है। आयरन जो होता है कॉपर की अपेक्षा अधिक अभिक्रियाशील होता है, तो इसमें अधिक आएगा आंसर, ग का भाग जो ऑप्शन है अधिक। फिर घ भाग में धातुएँ अम्लों से अभिक्रिया करके गै कौन सी गैस बनाती हैं? तो जो धातुएँ होती हैं वो तो जो धातुएँ होती हैं अम्लों के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस बनाती हैं। तो धातुएँ अम्लों और क्षारों दोनों के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस बनाती हैं, तो यहाँ पे हाइड्रोजन आएगी, हाइड्रोजन गैस बनती है। और हाइड्रोजन का पता कैसे लगाते हैं कि हाइड्रोजन गैस बनती है? तो जब हाइड्रोजन गैस निकल रही होती है ना, तो अगर उसके पास हम जलती हुई मोमबत्ती या माचिस की तिल्ली ले जाएं तो धमाके के साथ जलती है, पॉप की ध्वनि के साथ जलती है। फिर चौथा क्वेश्चन है, ट्रू फॉल्स है, इसमें सही और गलत बताना है, कौन सा कथन सही है कौन सा गलत है। तो क्या भाग है, जैसे सामान्यतः अधातुएं अम्लों से क्रिया करती हैं, तो ये फॉल्स है क्योंकि अधातुएं अम्लों के साथ अभिक्रिया नहीं करती। फिर है सोडियम बहुत अभिक्रियाशील धातु है, तो ये सही है, ट्रू आ जाएगा इसमें, टी ट्रू, ठीक है। सोडियम जो है अभिक्रियाशील धातु होती है बहुत ज़्यादा, इसको मिट्टी के तेल में डुबो के रखते हैं, ठीक है। फिर कॉपर जिंक सल्फेट के विलयन में जिंक विस्थापित करता है, यानी कॉपर जो है जब जिंक सल्फेट के विलयन में डालते हैं तो वो जिंक को विस्थापित कर देता है, तो ये गलत है क्योंकि जिंक ज़्यादा सक्रिय है तो कॉपर जो है जिंक को विस्थापित नहीं कर सकता, ये फॉल्स आ जाएगा। फिर घ भाग है, कोयले को खींचकर तार बना सकते हैं, तो क्या कोयले की तार बना सकते हैं? नहीं, गलत है, तो ये फॉल्स आ जाएगा आपका आंसर, घ का आंसर फॉल्स, ठीक है। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं हम, तो इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दिए गए गुणों की सूची दी गई है। इन गुणों के आधार पर धातुओं और अधातुओं में अंतर, यानी धातुओं और अधातुओं में अंतर बताना है हमने, ठीक है। तो धातुओं और अधातुओं में अंतर कैसे बताएंगे, तो ये अंतर आगे दिखाता हूँ मैं आपको, उत्तर ही पे ले जाता है। तो धातु और अधातु में अंतर है, जैसे दिखावट है, सबसे पहले दिखावट, यानी धातुएं कैसी दिखती हैं, अधातुएं कैसी दिखती हैं। तो दो धातुएं हैं वो चमकीली होती हैं और अधातुएं चमकीली नहीं होती, ठीक है। धातुएं चमकीली होती हैं दिखावट में, अधातुएं चमकीली नहीं होती। फिर कठोरता में आ जाएगी, धातुएं कठोर होती हैं, ठोस होती हैं, अधातुएं ठोस नहीं होती, ठीक है। कठोरता में क्या आएगा, धातुएं ठोस होती हैं, कठोर होती हैं, लेकिन अधातुएं नहीं होती। फिर आएगा तीसरा आपके पास अधातुवर्धनीयता। तो जो धातुएं होती हैं अधातुवर्धनीयता होती हैं ये, और अधातुएं नहीं होती। धातुओं में अधातुवर्धनीयता होता है, यानी इनकी चादरें बना सकते हैं पीट कर, लेकिन अधातुओं की नहीं बना सकते। चौथा है तन्यता। तन्यता का मतलब तार बनाना। तो धातुओं की जैसे लोहा, सोना, चांदी, इनकी तार बना सकते हैं, लेकिन अधातुओं की तार नहीं बना सकती, ये तन्य नहीं होती, ठीक है। फिर विद्युत और ऊष्मा का चालन, विद्युत और ऊष्मा का चालन। तो विद्युत और ऊष्मा का चालन, जो धातुएं होती हैं वो ऊष्मा की भी चालक होती हैं और विद्युत की भी चालक, दोनों की चालक होती हैं ये। और लेकिन अधातुएं जो होती हैं विद्युत और ऊष्मा का चालन ये नहीं करती, ठीक है। फिर उसके बाद ये अंतर आ गया इनमें। फिर क्वेश्चन है सिक्स, निम्नलिखित के कारण दीजिए। तो निम्नलिखित के कारण बताने हैं हमने। एल, पहला है क्वेश्चन कै भाग, एल्युमिनियम की पन्नी का उपयोग खाने की सामग्री लपेटने में की जाती है, तो क्यों करते हैं? क्योंकि एल्युमिनियम एक अघात वर्धनीय धातु है और इसकी पतली पन्नी हम आसानी से बना सकते हैं, और ये ज़्यादा सक्रिय धातु भी नहीं है जिससे खाना भी ख़राब नहीं होता, इसलिए इसका उपयोग हम भोजन को लपेटने में करते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद है क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है गै भाग। गै भाग है जैसे कॉपर जिंक को उसके लवण के विलयन से विस्थापित नहीं कर सकता, तो इसका का, क्या कारण है? तो जो कॉपर है वो जिंक को उसके विलयन से विस्थापित नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि जिंक जो है वो कॉपर से अधिक अभिक्रियाशील धातु है। कॉपर जिंक जो है वो कॉपर से ज़्यादा सक्रिय है, इसलिए विस्थापन अभिक्रिया तभी होगी जब कोई कम अभिक्रियाशील धातु के लवण के विलयन में अधिक अभिक्रियाशील धातु डालें। यानी हम ये कह सकते हैं कि अभी अधिक अभिक्रियाशील धातु कम अभिक्रियाशील धातु को ही विस्थापित कर सकती है, लेकिन कॉपर जो है वो कम सक्रिय है जिंक से, ठीक है, तो इसलिए कॉपर जो है जिंक को विस्थापित नहीं कर सकता। ठीक है बच्चों, फिर नेक्स्ट है आपके पास सोडियम और पोटासियम को मिट्टी के तेल में क्यों रखते हैं? सोडियम और पोटासियम को मिट्टी के तेल में क्यों डुबो के रखते हैं? तो इसका आंसर है आपके पास जो सोडियम है और पोटासियम है वो बहुत अधिक सक्रिय धातुएँ हैं और ये हवा के संपर्क में आते ही इनमें आग लग जाती है। वही ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर लेके ऑक्साइड बनाती है और आग पकड़ लेती है। तो इसलिए ऑक्सीजन से बचाने के लिए, हवा से बचाने के लिए इनको मिट्टी के तेल में डुबो के रखते हैं ताकि इनके आसपास हवा ना लग सके। ठीक है, तो इनको बचाने के लिए हम इनको मिट्टी के तेल में डुबो के रखते हैं। फिर उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, क्या आप नींबू के अचार को एल्युमिनियम के बर्तन में रख सकते हो? तो कोई भी धातु का डिब्बा होता है, बर्तन होता है, जैसे लोहे के डिब्बे हों या एल्युमिनियम के हों या तांबे के हों, उनमें हमें खट्टे पदार्थ नहीं डालने चाहिए। क्यों नहीं डालने चाहिए? क्योंकि जो खट्टे पदार्थ होते हैं ना, जैसे नींबू का अचार है वो खट्टा है, या दही है वो भी खट्टी है, तो उनमें हमें अम्ल होता है। जो खट्टी पदार्थ होते हैं उनमें अम्ल होता है, और जो अम्ल है वो एल्युमिनियम के साथ अभिक्रिया करके उन्हें संक्षारित कर देता है, यानी उनको जंग लगा देता है, जिससे बर्तन खराब हो जाता है और धीरे धीरे नष्ट हो जाता है। और जो उसमें रखा हुआ सामान होता है, जैसे अचार है या दही है, ये भी ख़राब हो जाती है क्योंकि उसमें ऑक्साइड मिल जाते हैं धातुओं के, तो वो भी बीमार कर सकती है। तो इसलिए हमें धातुओं के बर्तनों में नींबू वगैरह को, नींबू के अचार को, इनको खट्टी चीज़ों को नहीं रखना चाहिए। ठीक है बच्चों, तो ये इसमें अभ्यास के प्रश्न मैं करा रहा हूँ। तो ये क्वेश्चन आपने अगर समझ में आए हैं तो आप क्या करेंगे, इसको लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे यदि नए आए हों, और घंटी के बटन को दबाएंगे ताकि सभी वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच जाएं। और अपने दोस्तों को भी इसको शेयर करना है ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें।
तो इसकी, इस वीडियो में इतने ही क्वेश्चन थे। तो फिर मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ। ओके, thank you, जय हिंद।